ओम नमाशिवाय भादपद मास क्रिश्न पर्ट्ष रवीवार सप्तमी तिथी पूरे दिन और रात्री आठ बज़कर पच्चास मिनट तक लगी रहेगी तत्पस्चात अश्टमी तिथी प्रारंब हो जाएगी चंद्रमा क्रितिका नक्षतर में शाम आठ बज़कर पचास मिनट तक चलते रहेंगे तत्पस्चात रोहडी नक्षतर में प्रवेश कर जाएगे कृतिका नक्षद्र के जन्मे जातक सुंदर, तेजस्वी, विद्वान, प्रसिधी पाने वाले और गिद्या प्रेमी होते हैं ऐसे जातक उदार हिर्दय वाले, सामाजिक कारे करने वाले, अतितियों के सतकार में कुशल, आराम पसंद, प्रभावसाली व्यक्वित्यों के स्वामी, रचनात्मत कारियों में ब्रेस्ट रहने वाले और सरकार से लाव प्राप्त करने वाले होते हैं इनका मूलू देश से अधिक से अधिक धन कमाने की ओर लगा रहता है, यदि सहयोगी लगन रहा, सूर्य और सुक्र की स्थिति अनकूल रही तो पूर्ण सफल होंगे चंद्रमा आज पूरे दिन ब्रिश राशी में ही चलते रहेंगे, जिसके राश स्वामी सुक्र देव हैं आज बहुत ही महतपूर्ण दिन है, आज की रात्री बारह बजे अस्टमी तिथी के साथ रोहिडी नक्षतर में चंद्रमा चलते रहेंगे ऐसे सायोग में भगवान श्री कृष्ण का जन्म मनाया जाएगा आज शुक्र देव अपनी नीच राशी कन्या राशी से तूला राशी में प्रवेश कर चुके हैं जो की शुक्र की अपनी राशी है, जिनके कारग्रह शुक्र हैं ऐसे जातक हर छेतर में अनुकूलता महसूस करेंगे ब्रियस्पति और शुक्र की यूती तूला राशी में कुछ दिनों तक बनी रहेगी जिसका प्रवाव प्रत्यक जातकों पर उनके अपने कारकों और महादसा की अनुसार पड़ता रहेगा शुक्र और ब्रियस्पति दोनों सातिक गुरू और तामसिक गुरू हैं इनके यूती का प्रवाव इनके अपनी राशीयों के अनुसार कारे छेतर और मानसिक सोच को प्रभावित करता रहेगा मेश राशी के जातकों के लिए आत्मविश्पास और कारे छमता बढ़ी रहेगी रचनादम क्रिया सील्दा और वाणी की तेजस्विता में ब्रिद्धी होगी धन लाव क्रचुर मात्रा में संभावित है नई कार योजनाव की निरंतरता बनी रहेगी और विशे सुपलब्धी हासिल करेंगे नीजी निवेस की योजनाव में रुकावट संभावित है मगर साजेदारी लावडायक रहेगी और सासन सत्ताव अधिकारियों का सहयोग बना रहेगा विद्यार्थियों को अध्यान अध्यापन में सफलता मिलेगी और प्रयासारतक होंगे वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा ब्रिश रासे के जातकों के कारे छेत्र में रुकावट अनावसे खर्च और अंचाही यात्रा की संभावना बनती है मगर अत्याधिक क्रिया सीलता रचनात्मा क्रवरित्ती और प्रत्योगी भावना से आपके हर कारे संपन होंगे नीजी निवेस के लिए आज का दिन अनकूल है आर्थिक लाव मन मुताविक मिलता रहेगा मगर कुछ योजनाव के प्रस्ताव लागू होने में बिलम की संभावना भी बनती है साजेदारी के कामों में मदद मिलेगी स्वास्त के प्रती चिंता संभावित है साजन सताव और अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा विद्यातियों के लिए आज का दिन सामान रहेगा अध्यान अध्याबन में प्रयास जारी रखें और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा मिथुन डासिके जात्मों के नीजी वा संतान संबंधी मामलों में निवेश की संभावना बनती है कारेच छेत्र में रचनात्मक सक्रियता बनी रहेगी और साजेदारी के कामों में लाव संभाव है नए प्रस्तावों के लिए समय अनकूल है सासन संताव अधिकारियों की प्रेरणा मिलती रहेगी पारिवारिक ताल मेल बना रहेगा नीजी संबंध प्रगाड होंगे वैवाही प्रस्तावों में सफलता मिलेगी मगर अनावर्श्य खर्च, अंचाही यात्रा और स्वास संबंधी जटिलताओं का संकेत मिलता है से बल मिलेगा और मन मुताबिक सफलता मिलती जाएगी माता से भी आर्थिक सहयोग संबंध है प्रगति के मार्ग प्रशस्त होंगे नई कारियोजनाओं के लावदाय प्रस्ताव सामने आएगे और आर्थिक पक्ष को सुद्रिड करने की मान सिक्ता बनी रहेगी पारिवारिक दायत की पूर्ती में आर्थिक निवेश संबह है स्वास संबंधी जटिलताओं पर भ्यान रखना चाहिए पारिवारिक तालमेल में कमी और संतान संबंधी चिन्ता संभावित है विद्यातियों के लिए आज का दिन मेहनत वाला होगा सिक्षा प्रतियोगित्या में प्रयास जारी रखें और वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्पूल रहेगा सिंग रासि के जात्कों के लिए आज का दिन दुके हुए कारियों को संपन कराने में सहयोग करेगा कारेच्षेत के प्रयासों में सरकारी सहयोग जारी रहेगा और उत्थान कीमान सिक्ता बनी रहेगी सरकारी कामकाज पूरे होंगे और भैरे से पूरे दिन की गतिविधियों में ब्यस्त रहेंगे ये एक साथ कई काम करने पड़ सकते हैं मगर आर्थिक लाफ सामान रहेगा कुछ कामों में विवाद या विरोध की संभावना भी बनती है विद्यातियों के लिए आज का दिन सहीयोगी रहेगा अध्यन अध्यापन में सफलता की उमीद बनती है और वयवाहिक मामले अनकूल रहेंगे कन्या राशिक के जात्कों को आर्थिक और व्यावसाई छेत्र में मदद मिलेगी और भागेवस काम अच्छे होंगे विद्यातियों के लिए आज का दिन सामान रहेगा अध्यान अध्यापन में प्रयास जारी रखें वयवाहिक मामले आज के लिए अनकूल रहेंगे धार्मिक भावना में बिद्धी होगी और देवदर्शन के योग बनते हैं तुला राशी वाले जातकों के दिढ़िछा सकती और आत्मिस्वास में बिद्धी होगी कारे छेदर में विकास होगा और नई कार्योजनायन सफल रहेंगी साजेदारी लागदायक रहेगी और नए निवेश का योग बनता है संबंदित मामलों में छोटी यात्रा या प्रवास के इस्तिती संभावित है स्वास संबंदी जटिलताओं में सुधार होगा आर्टिक लाग के साथ-साथ अनावशक यात्रा का योग भी बनता है सासन सब्ताव अधिकारियों का सहयोग बना रहेगा नेजी संबंदों में निकटता आएगी और स्वास संबंदी आवसक साथ-धानी अभी भी रखनी चाहिए विद्यातियों के प्रयाज सार्थक होंगे अध्यन अध्यापन में सफलता मिल सकती है और वाहन साथ-धानी से चलाएग ग्रिश्चिक राशी वाले जात्कों के लिए कारिच्षित्र में विस्तार होगा और अधिकारियों का सहयोग बरकरार रहेगा नई कारियों जिनाव में प्रतिनी धित्र करने का मौका मिलेगा और लावदायक प्रस्ताव सार्थक होंगे आठिक मामलों में आज का दिन सामान रहेगा हाला कि आपका उत्साह और निडिच्छा सक्ति ब्यावसाइक लाव बढ़ाने वाला होगा मगर काम करने में और संतुष्टी भी महसूस होगी वैवाइक मामलों के लिए आज का समय अनकूल रहेगा विध्यातियों को सफलता मिल सकتी है अधेन अध्यापन में प्रयास जारी रखें और मन में नकारात्मक वीचारों को ना लाएं धनु राशिक के जात्कों के लिए शाष सम्मंदी सालधानी रखनी चाहिए ब्यार्थ के प्रयास, ब्यावसाईक अउरोध और विचारों में मतभेत का संकेत मिलता है, हलाकि सकारात्मक प्रयास और दिड़ इच्छा सक्ती बरकरार रहेगी और कारे छेतर में मन लगेगा, आर्थिक वक्ष मजबूत रहेगा, मगर वाद विवाद और उल्जाव के इस चंद्रमा के इस्थिति छठमे भाव में नाकारात्मक विचारों को जन्म देगी, पर इस्थितियों के अनुसार सामाजय से बिठा कर आज के दिन चलना चाहिए, विद्याथियों के लिए आज का दिन अच्छा है, सिक्छा प्रत्योगिता में सफलता संभावित है, प्रय चंद्रमा के इस्थिति करने की छमता का विकास होगा, और कुछ मामलों में उत्साह, कारी वर्जा में वृद्धी के साथ साथ महत्पूर नेने में बुद्धी कोसल और जड़ विश्वास की स्थिति बनी रहेगी, और कारे छेदर में उन्नती के मार्ग प्रसस्त होंगे, नई कार्योजनाओं में अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा, संतान समन्दी सुख समाचार मिल सकता है, विद्ध्यातियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिर्थ होगा और प्रयास आर्थक होंगे, मगर मौसम की जटिलताओं से सावधानी अप्रेक्षित है, कुम्ब राशिके जात्कों के लिए नीजी सुख सुख उधाओं में विद्धी होगी और आवस्यक संसाधनों में निवेश का योग बनता है, कारे छेत में चल रही जिम्मेदारी का निर्वहन होता रहेगा और मानसिक संतुष्टी बनी रहेगी, हाला कि नई कारियोजनाओं में अधिकारियों का सहियों कायम रहेगा, धन समन्दी मामलों में आज का दिन सामान रहेगा, समयानुसार लावदायक प्रस्ताव आते रहेंगे, साजेदारी सफल रहेगी, मगर सारे व्यावसाई कारियों में सावधानी अपेक्षित है, इन राशी के जातकों के लिए दिड़िच्छा सक्ती बढ़ी रहेगी और रचनात्मक प्रयासों का दोर जारी रहेगा, कारिच्छत की निरंतरता बनी रहेगी और आठिक लाव में सहयोग मिलेगा, बहुत धिक सक्रियता, नीजी संबत्ती में विध्धी, रुकते हुए क कामों और धन संबंदी मामलों में उकलबधी का संकेत मिलता है, मगर स्वास संबंदी जटिलताओं पर भी ध्यान देना चाहिए, संतान संबंदी चिंता में कमी आएगी और विध्यातियों के लिए आज का दिन उत्साह जनक रहेगा, शिक्छा प्रत्योगता में प्रयास जारी रखें और वयवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा, आज के लिए वसितना ही, कल फिर मिलेंगे, ओम नमाशिवाए